Hi everyone, welcome back to the new swing trading video. And आज के वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे swing trading stocks देखने वाले हैं जो आने वाले 10 से 15 दिन में एक अच्छा सा मोमेंटम दे सकते हैं। एंड ये जो माहौल चल रहा है इस समय रिजल्ट्स का, उसमें जो बड़े बड़े रिटर्न्स हम लोग को देखने के मिले हैं वो मैं आपको यहाँ पे अभी दिखाना चाहता हूँ। सो स्टॉक का नाम है आपका महिंद्रा हॉलीडेज और यहाँ पे एक मंथली चार्ट पैटर्न आपको दिख रहा होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये देखिए कि हम लोगों ने कितनी बार इसमें प्रॉफिट निकाला है इस स्टॉक में। अगर आप देखना चाहो तो आपको समझ में आएगा। ये मैं यहाँ पे वीकली चार्ट आपको लगा देता हूँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक बार आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देन यहाँ पे, देन यहाँ पे बड़ा प्रॉफिट। और अभी रिसेंटली अगर आप देखोगे तो, तो इस स्टॉक ने हम लोगों को कुछ ही टाइम में अराउंड यहाँ पे 14% का रिटर्न दे दिया। तो एक बार मैं डेली चार्ट पे आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअली में इसमें हम लोग का ट्रेड ट्रिगर कैसे हुआ था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे आपने पूरा प्राइस एक्शन देख लिया कि कैसे ट्रेंड लाइंस ऊपर गई थी एंड ट्रेंड लाइन पे स्टॉक ने सपोर्ट लेके यहाँ पे एक बाउंस बैक दिखाया था और इसे मैंने जरूर यूट्यूब पे भी शेयर किया हुआ है। अब अगर यहाँ पे आप देखोगे तो स्टॉक ने 50 EMA का ब्रेकआउट करा, रिटेस्ट करा, उसके हाई पे एंट्री ट्रिगर हुई एंड इतने टाइम कंसोलिडेट करने के बाद स्टॉक ने फाइनली यहाँ पे एक बड़ा हम लोग को रिटर्न दिया। क्यों रिटर्न दिया इतना बड़ा? क्योंकि हम लोगों ने सही प्राइस एक्शन में सही स्टॉक्स में एंट्री ली थी और जो इसके रिजल्ट्स आए वो भी अच्छे आए, जिस वजह से स्टॉक बहुत ज्यादा तेजी से ऊपर भाग गया। तो जो मेरे पास स्क्रीनशॉट होंगे यहाँ पे डिफरेंट स्टॉक्स के भी हो सकते हैं, वो भी मैं यहाँ पे कहीं शेयर कर दूंगा, क्योंकि जो भी टेलीग्राम कम्युनिटी के मेंबर्स हैं वो जो मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बस दिखा देता हूँ। तो आज के अपने पहले स्टॉक के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या प्राइस एक्शन बन रहा है और कैसे हम लोग ट्रेड प्लान कर सकते हैं। सो, आज के हम लोग के पहले स्टॉक का नाम है बजाज फिनसर्व। एंड अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो तुरंत कर लीजिए, आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड लगेगा ये काम करने में एंड उसके बाद आप आराम से एनालिसिस को एंजॉय कर सकते हो। तो स्टॉक का नाम मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे क्या पैटर्न बन रहा है ये भी आप लोग देख के समझ गए होंगे। नीचे कॉमेंट सेक्शन में मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर पैटर्न का यहाँ पे नाम क्या है जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ करके रखा है। अब अगर आप ये सब कुछ समझ गए हो, प्राइस एक्शन आपको सिंपली आंखों के सामने दिख रहा है कि ये यहाँ पे चार्ट पैटर्न बन रहा है। दो तरीके होते हैं ऐसे चार्ट पैटर्न में काम करने के, आइदर आप ब्रेकआउट और रिटेस्ट पे यहाँ पे एंट्री के बारे में सोचो, दूसरा ये कि अगर आपको स्टॉक अच्छे लेवल्स पे मिल रहा है, अच्छे सपोर्ट पे मिल रहा है एंड साथ ही साथ उसके फंडामेंटल्स बहुत ज्यादा अच्छे हैं, देन आप उसे यहीं पे कैप्चर कर सकते हो, सो दैट कि ब्रेकआउट जितना जो आपको रिटर्न देगा वो तो देगा ही, देन ब्रेकआउट के बाद भी आपको और रिटर्न्स दे सके। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे हम लोग को पहले भी एक ट्रेड मिला था, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। So this was the trade, यहाँ पे अराउंड सेवन टू एट परसेंट का प्रॉफिट हुआ था। देन एक और यहाँ पे ट्रेड मिला था, सेवन टू एट परसेंट का प्रॉफिट हुआ। अभी सेम टू सेम उसी लेवल पे स्टॉक आ चुका है। बट एक चीज आप लोग बताइए कि क्या सिर्फ सपोर्ट पे बाई कर लेने से हम लोग को प्रॉफिट मिल जाता है या और भी कोई कन्विक्शन होना चाहिए? तो बिल्कुल कन्विक्शन होना चाहिए। और वो कन्विक्शन कैसे आएगा, वो कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? जब आप डेली चार्ट पे आओगे ना तो आपको और अच्छे से प्राइस एक्शन दिखेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि स्टॉक सपोर्ट पे आया और उसने यहाँ पे क्या करा, kind of double bottom pattern बनाया। जो इसका प्रीवियस लो था उसे स्टॉक ने ब्रेक नहीं करा, एक हायर लो बनाया और अपने प्रीवियस हाई को भी ब्रेक कर दिया है। तो प्राइस एक्शन वाइज ये स्टॉक मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है। अब यहाँ से इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं और क्या यहाँ पे हम लोग को रिस्क लेना चाहिए, तो देखिए एक यहाँ पे सिंपल सा मैं आपको स्ट्रैटेजी समझा देता हूं जो मैंने पहले भी बहुत बार बता के रखी है।
कि जब भी हम लोग के 50 ईएमए का ब्रेकआउट और रिटेस्ट कंप्लीट होता है तब हम लोगों की एंट्री ट्रिगर होती है। जो प्रीवियस मैंने आपको ट्रेड्स दिखाए हैं उसमें भी आपको यही चीज देखने को मिलेगी। See this was the breakout candle and यहाँ पे मल्टीपल टाइम रिटेस्ट हुआ, उसके बाद हम लोग की एंट्री ट्रिगर हुई। तो यहाँ पे भी हम लोग वही सेम काम करने के बारे में सोचेंगे। So this is the breakout candle and जब इसका रिटेस्ट कंप्लीट हो जाएगा तो हम लोगों की एंट्री यहाँ पे प्रॉपर ट्रिगर हो पाएगी। उसके बाद जो हम लोगों का स्टॉप लॉस होगा वो हम लोग रख सकते हैं 1620 के नीचे, because this was the simple stop loss जो मुझे यहाँ पे लॉजिकल भी लग रहा है। काफी ज्यादा ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस रखने का इस वजह से कोई रीजन नहीं है यहाँ पे, क्योंकि हम लोग के टारगेट्स उतने ज्यादा बड़े नहीं है। अगर हम लोगों की एंट्री सही पॉइंट पे ट्रिगर हो जाती है तो हम लोगों का जो यहाँ से टारगेट रह सकता है पहला, वो अराउंड आपका फोर टू फाइव परसेंट रह सकता है। एंड ये बहुत छोटा सा टारगेट है, आपको ऐसा लग रहा होगा देखने में, बट आप सोचिए अगर स्टॉक यहाँ तक जाके ब्रेकआउट दे देता है देन यही आपका टारगेट फोर फाइव परसेंट से सीधे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट पहुंच जाएगा। तो आप समझ सकते हो कि ये कितना बड़ा पोजिशनल ट्रेड हो सकता है। भले ही आपको थोड़ा समय ज्यादा लगेगा बट ये टारगेट्स भी अचीव हो सकते हैं अगर यहाँ पे ब्रेकआउट आता है तो। अगर नहीं भी आता है तो हम लोग का एक छोटा सा टारगेट अचीव हो जाएगा और हम लोग सिंपली स्टॉक से एग्जिट कर जाएंगे। आई होप कि पहला एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं अपने सेकंड स्टॉक के ऊपर। सो, आज के हम लोगों के सेकंड स्टॉक का नाम है साइंट लिमिटेड। एंड अगर आप लोग भी टेलीग्राम कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हो तो नीचे आपको एक नंबर फ्लैश हो रहा होगा जिसपे आके आप मुझे मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ आपको कमेंट सेक्शन में एक लिंक मिल जाएगा जिसपे डायरेक्टली क्लिक करके आप मुझसे चैट कर सकते हो टेलीग्राम पे। सो, यहाँ पे अगर इस स्टॉक में देखें तो एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आया था। काफी लोग क्या करते हैं, जो मैंने अभी लाइव स्ट्रीम लिया था रिसेंट में, अगर आप लोग उसे जाके देखोगे तो काफी लोग एकदम दस पंद्रह दिन पुराने ब्रेकआउट्स को कहते हैं सर इसमें ट्रेड कर लें क्या। तो देखिए दस पंद्रह दिन, एक डेढ़ महीना, ये सब कोई ब्रेकआउट्स नहीं होते हैं, ये बहुत छोटे मूवमेंट्स होते हैं। जब आपको कोई इतना बड़ा मूवमेंट दिखे और वो भी एक अच्छा सा राउंडिंग बॉटम बना के, तो उसमें ट्रेड करना स्किप मत करिए। अब ये कम से कम डेढ़ साल पुराना ब्रेकआउट था स्टॉक का, और स्टॉक ने अपना 1250 का लेवल ब्रेक करके सीधे जो हाई अभी बनाया है रिसेंट में वो 2400 का बनाया, which means stock just double हो गया। मैंने इसे कैप्चर करा अराउंड 43% मैं इसे कैप्चर कर पाया पर्सनली, उसके बाद मैंने खुद भी एग्जिट कर दिया था। अगर मेरे पास इसका कोई स्क्रीनशॉट होगा I will share with you. And उसके बाद हम लोग को एक और ट्रेड मिला। तो आप ये देख रहे हो जितने भी स्टॉक्स मैं आपको दिखा रहा हूँ उन सब में ऑलरेडी हम लोग को एक एक ट्रेड मिला हुआ है, एक से ज्यादा ट्रेड मिले हुए हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे 50 ईएमए का breakout retest and boom stock सीधे सीधे ऊपर। प्राइस एक्शन के बिना जब भी आप ट्रेड करोगे आप फंसोगे, तो कभी भी प्राइस एक्शन के बिना ट्रेड मत करिए। अब यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, सेम हम लोग को अच्छा एक प्राइस एक्शन दिख रहा है कि यहाँ पे एक स्टॉक के लेवल का ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद क्या हुआ स्टॉक ने रिटेस्ट भी करा, तो मतलब ये ब्रेकआउट ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि स्टॉक ने सपोर्ट भी लिया यहाँ से एंड फाइनली एक बड़ी ग्रीन कैंडल से 50 ईएमए का ब्रेकआउट कर दिया है। अब तक तो आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किस तरीके से यहाँ पे ट्रेड्स को प्लान करता हूं। तो यहाँ पे जब ये ब्रेकआउट आ चुका है इसके बाद अगेन हम लोग रिटेस्ट का वेट करेंगे। देखिए अगर रिटेस्ट फेल होता है तो स्टॉक वापस से 1900 के आसपास आ सकता है, और अगर यहीं से रिवर्सल में हम लोग को कोई ट्रेड मिल जाए तो वो सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि उस समय आपका स्टॉप लॉस बहुत ज्यादा छोटा रहेगा। बट अगर यहाँ पे हम लोग का रिटेस्ट हो जाता है, उसका हाई ब्रेक हो जाता है, देन हम लोग की एंट्री ट्रिगर हो सकती है, और जो स्टॉप लॉस हम लोग का हो सकता है वो इस ग्रीन कैंडल के लोअर लेवल के आसपास का हो सकता है। ग्रीन कैंडल का lower level in the sense, जब आपकी इतनी बड़ी कोई ग्रीन कैंडल बनती है तब आप उसके लो पे अगर स्टॉप लॉस रखोगे ना तो आपका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो कितना बड़ा स्टॉप लॉस हो सकता है। अगर हम लोग को यहाँ पे एंट्री मिलती है तो स्टॉप लॉस बारह परसेंट का हो सकता है, एंड मैं आपसे नहीं कहूंगा कि आप swing trading में 10 से 12% का कभी भी स्टॉप लॉस लो। अगर कोई पोजिशनल ट्रेड होता तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अभी के लिए आप इसका मिड पॉइंट से थोड़ा सा नीचे अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो अगर आपको सही लगता है तो। अदरवाइज आप स्टॉक को कंप्लीटली अवॉइड भी कर सकते हो। यहाँ पे स्टॉक काफी ज्यादा बुलिश लग रहा है, इस वजह से मेरे हिसाब से इसके टारगेट्स और भी ज्यादा ऊपर हो सकते हैं। ये जो आपको प्रीवियस रेजिस्टेंस दिख रहे हैं ये बहुत ईजिली ब्रेक कर सकता है स्टॉक, और ये प्रीवियस रेजिस्टेंस भी आपके अराउंड 10 से 15% दूर है। तो इस स्टॉक पे अपनी नजरें बना के रखेगा। सबसे अच्छी चीज क्या है कि स्टॉक में रिजल्ट्स ऑलरेडी आ चुके हैं, तो हम लोग को रिजल्ट्स की कोई भी वॉलेटिलिटी यहाँ पे परेशान नहीं करने वाली। जो होना था हो चुका है, अब ये प्योर प्राइस एक्शन पे चलने वाला है स्टॉक, लेकिन यहाँ पे अपना रिस्क जरूर फॉलो कर सकते हैं, रिस्क मैनेजमेंट जरूर फॉलो कर सकते हैं, और वो आपको भी करना है। सो अगर अभी तक आपके माइंड में कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड अब हम लोग चलते हैं अपने थर्ड स्टॉक के ऊपर। सो, एक पर्टिकुलर स्टॉक है जो कि ना मेरी वॉच लिस्ट से जाने का नाम ले रहा है, ना ही आप लोगों के माइंड से, क्योंकि मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दिख जाता है, लाइव चैट्स में जरूर दिख जाता है, एंड मुझे पर्सनली लोग मैसेज करके इस स्टॉक के बारे में पूछते हैं। और ये स्टॉक मैं भी अपनी आंखों के सामने बहुत टाइम से रखा हुआ हूँ, जिसका नाम है अशोक लेलैंड। मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा बार किसी स्टॉक को मैंने शेयर करा एनालिसिस में तो वो यही स्टॉक होगा। एंड इस स्टॉक में अब फाइनली हम लोगों को कुछ होता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस स्टॉक के रिजल्ट आने वाले हैं। अब स्टॉक के रिजल्ट जब भी आए, यहाँ पे हम लोग को दो चीजों का ख्याल रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक इंपॉर्टेंट लेवल आपका 167 का, ओके 167, एंड दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल है आपका ये ट्रेंड लाइन। अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा क्लोजअप में आके देखोगे ना तो स्टॉक में क्या देखने को मिलेगा कि सबसे पहले तो 167 को मल्टीपल टाइम स्टॉक ने यहाँ पे रिस्पेक्ट किया है, सपोर्ट भी लिया है, रेजिस्टेंस भी लिया है, सब कुछ अच्छा है। बट जब भी रिजल्ट्स आते हैं ना, तो अगर रिजल्ट्स थोड़े से खराब आते हैं या बहुत ज्यादा अच्छे आते हैं तो हम लोग को अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलता है। अपसाइड डाउन साइड कहीं पे भी आ सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि रिजल्ट अच्छे हैं तो आपका स्टॉक 5% या 10% ऊपर ही भागेगा, हो सकता है 3-4% नीचे गिर जाए, राइट। तो यहाँ पे हम लोग को इस समय क्या देखने की जरूरत है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर किसी भी इंसान ने यहाँ पे कोई भी ट्रेड लेके रखा था, उसका अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था, उसने एग्जिट करा था, ठीक करा, कोई गलती नहीं करी। एंड अगर किसी ने यहाँ पे बाई करके अभी तक होल्ड करा हुआ है तो भी कोई गलती नहीं करी है, क्योंकि जब आपने यहाँ पे बाई करा होगा तब आपका जो सिंपल एक टारगेट होगा माइंड में वो होगा बड़ा टारगेट, बिकॉज आपने पोजिशनली बाई करा होगा। स्विंग ट्रेडर्स की मैं यहाँ पे बात नहीं कर रहा, अगर आपने पोजिशनली इस स्टॉक में एंट्री ली है तो आपका जो टारगेट होगा वो एटलीस्ट 30, 40, 50% का होगा, क्योंकि ये जो पूरी डेप्थ है हम लोग इससे टारगेट लेके चलते हैं। एंड अगर ये डेप्थ हम लोग ऊपर ऐड करेंगे तो कम से कम 300 का आपका टारगेट आएगा, जो कि यहाँ से जस्ट डबल है। तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है कि अगर अभी तक आप इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हो। गलती तब हो जाएगी जब आप अपने स्टॉप लॉस पे एग्जिट नहीं करोगे। एंड मेरे हिसाब से यहाँ पे दो तरीके से आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। सबसे पहले तो ये डेली चार्ट पे आ गए, 50 ईएमए को हम लोग कर देते हैं क्लोज, क्योंकि यहाँ पे इतना ज्यादा उसका काम नहीं है। तो यहाँ अगर आप देखोगे आपको किस तरीके से अभी भी एंट्री मिल सकती है और किस तरीके से एग्जिट मिल सकता है। पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे एंट्री की एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एग्जिट की। तो एंट्री कैसे अभी हम लोग कर सकते हैं, देखिए अगेन इस स्टॉक ने एक यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाई है, राइट, कुछ इस तरीके से यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, मैं आपको दिखा देता हूं। So this is the trend line. अब यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, जब भी इस ट्रेंड लाइन के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया है और ऊपर गया है तब एक रिवर्सल शो करा है स्टॉक ने। रिवर्सल कैसे शो करा है चलिए अभी देख लेते हैं। पहले यहाँ पे इसने अपना प्रीवियस हाई ब्रेक करा, यहाँ पे एक डोजी बनाई। अभी यहाँ पे क्या कर रहा है स्टॉक, एक बहुत बुलिश कैंडल बना चुका है एंड अपने हाई को भी ब्रेक करने वाला है। अब इसका हाई क्या है, 178 या 180, आप अपने हिसाब से इसको चूज कर सकते हो। जब भी इसके ऊपर स्टॉक जाए आप एंट्री बनाने के बारे में सोच सकते हो अगर आपका एनालिसिस मैच करता है तो। एंड आप अपना स्टॉप लॉस क्या रखोगे इस केस में 167 के नीचे। तो अगर आपका स्टॉक 167 के नीचे जाता है, यहाँ पे अगर डेली कैंडल क्लोज हो जाती है तो आप सिंपली एग्जिट कर दोगे। बट अगर यहाँ पे अब हम लोग बात करें पोजिशनल की, तो अगर आप एंट्री करना चाहते हो पोजिशनल वे में तो आपकी एंट्री सेम रहेगी, राइट, 180 के ऊपर या फिर 179 के ऊपर, बट आपका स्टॉप लॉस चेंज हो जाएगा। नाउ यहाँ पे स्टॉप लॉस क्या होने वाला है, ये ट्रेंड लाइन। अब ये ट्रेंड लाइन आपकी धीरे धीरे ऊपर जा रही है, तो अगर स्टॉक में कुछ भी रिजल्ट्स ऊपर नीचे आते हैं या फिर जैसा भी कुछ भी यहाँ पे मूवमेंट होता है और स्टॉक अगर आपको इस ट्रेंड लाइन पे मिल जाता है तो वो सबसे बेस्ट टाइम रहेगा बाई करने का। अगेन एक चीज अपने माइंड में रख लीजिए, अगर स्टॉक के रिजल्ट्स खराब आए हैं और स्टॉक गिर रहा है तो कभी भी गिरते हुए स्टॉक को बीच में ना पकड़िएगा। अगर ये स्टॉक 5-10% नीचे चला गया है और उसके बाद भी आप बाई कर रहे हो ये सोच के कि रिवर्सल दे देगा ट्रेंड लाइन से, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। काफी टाइम होता है कि स्टॉक के अगर रिजल्ट्स बहुत ज्यादा खराब होते हैं तो गिरता गिरता नीचे ही चला जाता है एंड इसका ब्रेकडाउन भी आ सकता है। ऐसा नहीं कि ये ट्रेंड लाइन इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि कभी इसका ब्रेकडाउन आएगा ही नहीं, बिल्कुल आ सकता है। तो रिजल्ट्स पे फोकस रखिएगा, अपने माइंड में कुछ नोट्स बना लीजिए। सबसे पहले तो आपको रिजल्ट पे फोकस रखना है कि किस तरीके के रिजल्ट आए हैं, देन आपको देखना है कि क्या टेक्निकल्स मैच कर रहे हैं उस रिजल्ट से। अगर आपके रिजल्ट बहुत ज्यादा खराब आए हैं, स्टॉक गिर रहा है तो अवॉइड करेंगे। अगर रिजल्ट्स ठीक ठाक आए हैं, इतने खराब नहीं और उसके बाद भी स्टॉक गिर रहा है तो आप यहाँ पे रिवर्सल का वेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे मिलने वाली एंट्री के बाद आपका स्टॉप लॉस सबसे छोटा हो जाएगा, because trend line के नीचे की क्लोजिंग आपका यहाँ पे एग्जिट बन जाएगा, या फिर ट्रेंड लाइन के नीचे जो भी लो होगा वो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। एंड आपका टारगेट अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में देखोगे तो 200 का होने वाला है, जो कि यहां से इजीली आपको 20% 30% दे के जाएगा। तो इतना अगर आपको मिल रहा हो तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बट होगा मार्केट में वही जो यहाँ पे हम लोग को टेक्निकल्स बताएंगे, तो अपने हिसाब से नहीं टेक्निकल्स के हिसाब से चलेगा। अंटिल then अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा चैनल को तो कर लीजिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपके पास कोई भी डाउट्स हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है। अगर आप लोग टेक्निकल एनालिसिस कंप्लीट सीखना चाहते हो तो यहाँ पे इस प्लेलिस्ट पे क्लिक कर सकते हो। Thank you so much for watching guys, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।